जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 26 जनवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डे टू डे के करंट अफेयर जो कि आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेंगे। सो, आज 26 जनवरी है, रिपब्लिक डे। आपको Vijaypath Defence Education की तरफ से रिपब्लिक डे की ढेर सारी शुभकामनाएँ। सो, आपने इसी जोश के साथ हमारे साथ जुड़े रहना है और आपको सक्सेस मिलेगी, 100% मिलेगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको 100% श्योर सक्सेस दिलवाएगा, रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, मतलब कि ज़ीरो लेवल से आप यहाँ पे स्टार्ट अपना कर सकते हैं। इसमें आपको स्पेशल नोट्स और बुक्स Vijaypath Defence Education की तरफ से दी जाएंगी और साथ में online test series Vijaypath Defence Education की तरफ से आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट है जो कि रहेगा आपके लिए मिशन 2021। सो जल्दी से जल्दी आप अपना एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं एचपी पुलिस का Vijaypath Defence Education में। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका के किस खिलाड़ी ने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो श्रीलंका का ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसने फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो उनका नाम है लसिथ मलिंगा। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और लसिथ मलिंगा जो हैं ये हम ये श्रीलंका के फास्टर बॉलर हैं। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किस देश ने अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला कर लिया है? तो ऐसा कौन सा देश है जहां के सो पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो समेत 28 अधिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है? तो उसका नाम है चीन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, किस देश को हाल ही में वित्तीय रिपोर्टिंग में उत्कृष्टता के लिए आई सी ए आई राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो उसका उसका नेम है हमारा भेल, जो कि है Bharat heavy electronics limited. Bharat heavy electronics limited. तो बी एच ई एल जो है वो हमारी एक मल्टीनेशनल कंपनी है जिसको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट वन है, आईपीएल टीम राजस्थान रॉयल्स ने किस खिलाड़ी को टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है? तो आईपीएल ट्वेंटी ट्वेंटी वन के आईपीएल होने हैं, जल्दी ही आईपीएल होंगे क्योंकि पिछली बार जो कोरोना की वजह से आईपीएल लेट करवाए गए थे और इंडिया के बाहर ये करवाए गए थे। तो तो राजस्थान रॉयल्स ने जो है वो नया कप्तान बनाया है संजू सैमसन को। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट वन है, निम्न में से किस फुटबॉलर ने 760 गोल दागकर जोसेफ बिकान को पीछे छोड़ते हुए फुटबॉल इतिहास में सबसे ज़्यादा गोल दाग दिया है? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है और रोनाल्डो को जो है वो फुट, फुटबॉल की दुनिया में काफ़ी फेमस माना जाता है, काफ़ी प्रसिद्ध व्यक्ति हैं ये फुटबॉल की दुनिया में। तो उन्होंने सबसे ज़्यादा गोल करने का जो नाम है वो अपने नाम किया है। नेक्स्ट वन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 20 जनवरी 2021 को भारत और किस देश के बीच सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र को मंजूरी दे दी है? तो उसका जो सही आंसर है वो है हमारा उज्बेकिस्तान। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, केंद्र सरकार ने हाल ही में जम्मू कश्मीर में कितने मेगावाट के रेटले पावर प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है? तो जम्मू कश्मीर में हाल ही में 850 मेगावाट के जो पावर प्रोजेक्ट हैं उनको सेंटर गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो मंजूरी प्रदान की गई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा क्योंकि पावर प्रोजेक्ट मोस्टली वहीं पे ज़्यादा लगाए जाते हैं जहाँ पे हमारी रिवर्स जो हैं वो काफ़ी संख्या में रहती हैं। जैसे हमारा हिमाचल की बात करें, अरुणाचल की बात करें, क्योंकि हिमाचल अगर मैं बात करूं तो हिमाचल जो है वहाँ से सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इलेक्ट्रिसिटी की होती है, जो कि हमारा ट्रांस ट्रांस करता है हमारा इलेक्ट्रिसिटी को पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा और दिल्ली में। नेक्स्ट वन है, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में चौथा स्थान निम्न में से किस देश को प्राप्त हुआ है? तो फोर्थ स्थान जो है वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि भारत वहाँ पे आया है और काफ़ी बड़ी बात होती है पूरी ग्लोबल इंडस्ट्री की यहाँ पे बात की की जा रही है कि 2020-21 में जो भारत है उसने फोर्थ स्थान हासिल किया है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा। हमारे व्हाट्सएप के ग्रुप में डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में HP police notes, current affair, PDF, study material और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक है, वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको दिलवाएगा हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस, जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। सो जल्दी से जल्दी आप अपना एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।